नमस्कार दोस्तों, आज की जो मेन DICTATION है वह जीवनी पर आधारित है। सबसे पहले आपको कठिन शब्दों की प्रैक्टिस करनी है, उसके बाद ट्रायल DICTATION लेनी है। ट्रायल DICTATION में आपको यह देखना है कि आवाज़ आपको साफ आ रही है या नहीं आ रही है। कोई अगर आपको समस्या हो तो मेरे को पर्सनल मोबाइल पर व्यक्तिगत आप मेरे को कंप्लेंट कर सकते हैं। आपको पृथक से पीडीएफ फाइल भी भेजी जा रही है, जिससे आप अपनी ट्रांसलेट की हुई DICTATION का मिलान कर सकते हैं। ट्रायल DICTATION पाँच सेकंड बाद स्टार्ट होगी। स्टार्ट। कोरोना महामारी ने कहर बरपा रखा है विराम। इसे फैलने से रोकने के लिए पिछले पचास दिन से लॉकडाउन लागू है, फिर भला न्यायिक प्रक्रिया प्रभावित हुए बिना कैसे रह सकती थी विराम। अदालतों में सुनवाई तो हो रही है, लेकिन केवल अर्जेंट केसेज की विराम। पैरा। लॉकडाउन के इन हालात में हाई कोर्ट के जज और कई वरिष्ठ अधिवक्ता वकीलों की नई पौध को ज्ञान से सींचने के काम में आगे आए हैं विराम। इसके लिए साधन बन रही है वकीलों की मातृ संस्था यानी बार काउंसिल विराम। संभवतया यह पहला मौका है जब इस तरह जज ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आए हैं विराम। बार काउंसिल ऑफ राजस्थान की ओर से यूट्यूब पर इनके व्याख्यान आयोजित करवाए जा रहे हैं विराम। इनमें जजेज और वरिष्ठ वकील विधि के कई बिंदुओं पर प्रक्रिया सहित विभिन्न विषयों पर वकीलों की जिज्ञासाओं को शांत कर रहे हैं विराम। यूट्यूब पर चल रहे इस तरह के ऑनलाइन प्रोग्राम में बड़ी संख्या में वकील इन्हें देख व सुन रहे हैं विराम। ऑनलाइन व्याख्यान की शुरुआत 23 अप्रैल को हुई विराम। सबसे पहले वरिष्ठ अधिवक्ता आर एन माथुर ने क्रिमिनल ट्रायल व उसके महत्वपूर्ण सिद्धांत पर वकीलों को जानकारी दी विराम। इसके बाद 26 अप्रैल को हाईकोर्ट के वरिष्ठ न्यायाधीश संदीप मेहता ने general principle governing criminal trial under the N I act विषय पर 27 अप्रैल को वरिष्ठ अधिवक्ता आर के अग्रवाल ने भूमि अवाप्ति अधिनियम तथा 28 अप्रैल को हाईकोर्ट के न्यायाधीश डॉक्टर पी एस भाटी ने सिविल प्रक्रिया संहिता के मौलिक सिद्धांत व कोविड 19 के अनुरूप बदलाव की आवश्यकता विषय पर व्याख्यान दिया विराम। इनमें वे इन ला व कानून के बारे में विस्तार व इन बारीकियों के बारे में बता रहे हैं ताकि वकीलों के कंसेप्ट क्लियर हो सके विराम। मेन dictation पाँच सेकंड बाद स्टार्ट होगी। Yes, start. हक की बात तो यह है कि सात हफ्ते पहले शुरू हुई शोले की कहानी को आगे बढ़ाया जाए और सच तो यह है कि बदले हालात में वह करने को जी नहीं चाह रहा विराम। चारों तरफ दुख, चिंता, खौफ, खतरा और सन्नाटा पसरा हुआ है और शोले की कहानी में बड़ी उलट पुलट और उठा पटक वाले मोड़ हैं विराम। किस तरह अपनी दुनिया से आंखें मोड़ लूं और अपनी बांसुरी बजाता जाऊं विराम। लिहाजा सोचा कि करूंगा ऐसी बात कि जिसमें हो कुछ अटपटा चटपटा विराम, जिसमें हो इंसानी हौसले की जीत वाली कोई बात विराम। तो ऐसी ही तो है यह बात, सुनिए विराम पैरा। सदियों पुरानी एक कहावत है, आईना झूठ नहीं बोलता विराम। इसी पर आधारित एक कहावत और बन गई, कैमरा झूठ नहीं बोलता विराम। नए दौर में यह दोनों कहावतें अपने अपने अस्तित्व से जूझ रही है विराम। पहले मामले में तो इंसान अभी पूरी तरह सफल नहीं हुआ है, लेकिन दूसरी कहावत को हमारे न्यूज़ चैनल्स ने जिस तरह गलत साबित करने के लिए कमर बांध ली है, लगता है कैमरे से सच की मुहर हटकर ही रहेगी विराम पैरा। मेरे कहने का मतलब यह नहीं है कि कैमरा कभी झूठ बोलता ही नहीं था विराम। बोलता था और बिल्कुल बोलता था विराम। आखिर को वह भी इंसान के हाथ की कठपुतली ही तो है विराम। सो जैसा हाथ वैसी बात विराम। किसी ज़माने में इस कठपुतली को अपने इशारों पर नचाकर लोगों के मनोरंजन का सामान पैदा करने वाला एक जादूगर बड़ा मशहूर था विराम। यह वो दौर था जब हीरो हीरोइन से ज़्यादा इस जादूगर के नाम से फिल्में चलती थी विराम। इस जादूगर का नाम था बाबू भाई मिस्त्री विराम। नामुमकिन को पर्दे पर मुमकिन कर दिखाने में इन महापुरुष का कोई जवाब नहीं था विराम पैरा। आज की विकसित कंप्यूटर टेक्नोलॉजी से करिश्मे करना बच्चों का खेल है, लेकिन बीसवीं सदी के तीसरे दशक से लेकर सातवें दशक तक बिना किसी टेक्नोलॉजी के हनुमान जी को पर्वत हाथ में लेकर उड़ते दिखाना, हवा में उड़ते मैजिक कॉर्पोरेट पर हीरो और विलन की लड़ाई, तलवारबाजी के बीच हीरो का अदृश्य होकर विलन को चौंका देना, चरण से जिन को बाहर निकालना और न जाने क्या क्या कारनामे करना बाबू भाई के लिए खेल था विराम। उनके इसी खेल की बदौलत ही न जाने कितने लाखों की करोड़ों लोगों के चेहरे पर मुस्कान आई विराम। न जाने कितने प्रोड्यूसरों की तिजोरियां भरी विराम। बाबू भाई मिस्त्री की कहानी भी एक दिलचस्प कहानी है विराम। दुनिया भर के लिए हीरे तराशने और चमकाने वाले शहर सूरत के सैयदपुरा इलाके में 5 सितंबर 1916 को जन्म हुआ बाबू भाई मिस्त्री का विराम। पिता मूर्तियां बनाने के साथ ही छोटी मोटी ठेकेदारी का काम भी करते थे विराम। जिस वक्त बाबू भाई की उम्र अभी चौदह बरस की ही हुई होगी कि पिता का देहांत हो गया विराम। इस छोटी सी उम्र में बाबू भाई पर शोक और चिंता में डूबी माँ और हालात की गंभीरता से बेखबर नौ भाई बहनों की जिम्मेदारी आन पड़ी विराम। घर का सबसे बड़ा बेटा होने के नाते सारी निगाहें उन पर लगी थी विराम। अब सवाल यह था कि घर भर की उम्मीदों को पूरा करने के लिए वे किससे मदद की उम्मीद करें विराम। बाबू भाई ने चारों तरफ नजरें घुमाई तो उन्हें उम्मीद की सिर्फ एक ही किरण नजर आई। चाचा रंगील दास पेंटर थे विराम। शुरुआत में छोटी मोटी नाटक कंपनियों के लिए काम किया और फिर बम्बई की फिल्मी दुनिया की तरफ चल पड़े थे विराम। बाबू भाई उस समय बम्बई की कृष्णा टोन फ़िल्म कंपनी में मुलजिम हो गए विराम। उनका पदनाम था आर्ट डायरेक्टर और काम था फ़िल्म के सीन के हिसाब से बाग बगीचे, जंगल पहाड़, घर द्वार की पेंटिंग्स बनाना विराम। आप में से कुछ लोगों को खूब याद होगा कि बाज फ़िल्मों में यह घर और पहाड़ वाले पर्दे हवा से हिलते हुए भी दिख जाते थे विराम। अब बाद को तो लाखों करोड़ों के सेट बनने लगे, लेकिन हुजूर तब ऐसा ही होता था विराम। पैरा। खैर, बाबू भाई चाचा के पास पहुँचे तो उनकी सिफारिश पर नौकरी मिल गई विराम। वह भी चाचा के असिस्टेंट के तौर पर विराम। पहला काम था पब्लिसिटी डिपार्टमेंट में पोस्टर बनाने का विराम। फिर चाचा रंगील दास के साथ बैकग्राउंड पेंटिंग्स बनाने लगे विराम। जिस वक्त उन पेंट किए हुए पर्दों के साथ फ़िल्म की शूटिंग होती तो इस चमत्कारी दुनिया में नया नया कदम रखने वाले बालक बाबू के मन में गुदगुदी होती विराम। उसके हाथ के रंगे पर्दों को जिस वक्त कंपनी का कैमरामैन गुरुनाथ शिरोडकर कैमरे की मदद से हकीकी दुनिया की तरह ज़िंदा कर देता तो वह उस कैमरामैन और कैमरे के जादू का दीवाना बन जाता विराम पैरा। जल्द ही उसे कैमरा पर हाथ आजमाने और सीखने की इजाज़त मिल गई विराम। बच्चे की अनंत जिज्ञासाओं को कैमरे की अनंत संभावनाओं का सहारा मिल गया विराम। तब वह अजब अजब किस्म के तजुर्बे और अजब अजब किस्म की हरकतें करके देखता विराम। जब नतीजे देखता तो कैमरे को चूम लेता विराम पैरा।
अब इस जगह जरा रुक कर सोचने का मकाम है विराम। खेलकूद से महरूम बच्चे अक्सर अपने काम में ही खेल ढूंढ लेते हैं विराम। जरा सा दिमाग पर जोर डालेंगे तो आपकी नज़रों के आगे कई मंजर एक साथ घूमने लगेंगे विराम। किसी इमारत की तामीर में लगी मजदूर माँ का एक छोटा सा बच्चा दिखाई दे जाएगा, जो तपती धूप की आँच में भी कभी रेत को छलनी पर उछालकर खुश होता नज़र आ जाएगा या फिर उसी रेत में पाँव फंसाकर अपना घर बदा बनाता नज़र आ जाएगा विराम पैरा। बाबू भाई ने कैमरे को अपने ख्वाबों की तामीर का जरिया बना लिया था विराम। नित नए और अनोखे खेल रचना और खुश हो होना विराम, खासकर तब जब वह कैमरे के जरिए कोई जादुई कारनामा कर लेता विराम पैरा। 1933 में एक अंग्रेजी फिल्म रिलीज हुई द इनविजिबल मैन, अदृश्य व्यक्ति विराम। विज्ञान कथाओं के प्रसिद्ध लेखक एच जी वेल्स की इसी नाम के उपन्यास पर आधारित इस फिल्म में पहली बार पर्दे पर अभिनेता क्लाड रेंस को अदृश्य होकर तरह तरह के हैरत अंग्रेज कारनामे करते हुए दिखाया गया था विराम। इस फिल्म की दुनिया भर में बड़ी धूम मची हुई थी विराम। हिंदुस्तान में इस फिल्म को रिलीज होते होते भी वक्त लग गया विराम। 1936 में बम्बई के नाज सिनेमा में यह फिल्म रिलीज हुई विराम। निर्देशक विजय भट्ट ने जब यह फिल्म देखी तो उसके जहन में एक विचार कौंधा विराम। उन्होंने अगले ही दिन बाबू भाई मिस्त्री के हाथ में टिकट के पैसे देकर फिल्म देखने के लिए भेज दिया विराम। साथ ही यह ताकीद भी कर दी कि वह फिल्म देखते वक्त इस बात पर गौर करे कि पर्दे पर हीरो को किस तरह अदृश्य किया जा सकता है विराम पैरा। इस फिल्म में कई तरह के कैमरा ट्रिक का इस्तेमाल हुआ था विराम। मसलन आप देख सकते थे कि कोई सिगरेट पी रहा था, लेकिन यह दिखाई नहीं देता था कि कौन पी रहा है विराम। पीने वाले का चेहरा गायब, लेकिन पर्दा सिगरेट के धुएं से भर जाता विराम। एक शॉट यूं भी था जिसमें पियानो की कीज बाकायदा दब रही हैं और संगीत भी बज रहा है, लेकिन बजाने वाला दिख नहीं रहा विराम। इसी तरह टेलीफोन का चोंगा उठ रहा है, नंबर डायल हो रहा है, लेकिन यह सब करने वाला कहीं दिखाई नहीं दे रहा विराम पैरा। बाबू भाई के इस आश्वासन के बाद कि वह भी ऐसे सारे कारनामे करके दिखा सकते हैं, निर्माता निर्देशक विजय भट्ट ने द इनविजिबल मैन पर आधारित फिल्म ख्वाब की दुनिया बनाने का फैसला कर लिया विराम। बाबू भाई मिस्त्री ने काला बैकग्राउंड और काला धागा इस्तेमाल कर इस नामुमकिन से लगने वाले काम को हंसते खेलते अंजाम देकर दिखा दिया विराम। बाबू भाई के काम से हैरान और साथ ही मुतासिर विजय भट्ट ने उनका नाम ही काला धागा रख दिया विराम। फिल्म इंडस्ट्री में उनका यही नाम प्रचलित भी हो गया विराम। पर्दे पर बाबू भाई का नाम आया ट्रिक बाबू भाई मिस्त्री विराम पैरा।
ख्वाब की दुनिया ने बॉक्स ऑफिस पर ज़बरदस्त कामयाबी हासिल की विराम। विजय भट्ट बतौर डायरेक्टर भी स्थापित हो गए विराम। एक से बढ़कर एक हिट फिल्मों की कड़ी में 1943 की राम राज्य और उन्नीस सौ बावन की बैजू बावरा जैसी फिल्में भी शामिल हैं विराम पैरा। इधर बाबू भाई मिस्त्री का परचम भी फिल्मी दुनिया के आकाश में लहराने लगा था विराम। मेरी तनख्वाह भी बढ़ा दी गई और साथ ही साथ बतौर गिफ्ट मुझे एक रेडियो भी दिया गया विराम पैरा। मुझे पता नहीं इस रेडियो पर बाबू भाई ने फिल्म ख्वाब की दुनिया के लिए राजकुमारी का गाया यह गीत सुना था कि नहीं, लेकिन इस गीत के बोल मुझे मज़ेदार लगते हैं विराम। खासकर इसलिए भी कि इससे आज की बात का शीर्षक बन जाएगा, वरना संकट है विराम। नहीं, इसमें शर्माने की कोई बात नहीं है जी विराम। साफ कहना और खुश रहना विराम। सो के दिया विराम। हाँ तो गीत के बोल आओ आओ प्राण प्यारे, संसार एक नया बसाएं विराम। और जाहिर है अभी बाबू भाई के फिल्मी सफ़र की कहानी बाकी है विराम। सो तो सुनाऊंगा ही सुनाऊंगा, लेकिन एक तो अभी ही बता दूं कि फिल्म ख्वाब की दुनिया का हीरो था एक गबरू पठान जकरिया खान, जिसका नाम बदलकर विजय भट्ट ने कर दिया था जयंत विराम। जी सही समझें, वही गब्बर सिंह का बाप विराम। मतलब अमजद खान और इम्तियाज खान के अब्बा हुजूर और उनके साथ थी सरदार अख्तर जो बाद में हो गई मिसेज महबूब खान विराम। बिल्कुल वही उन्नीस सौ सत्तावन की महान फिल्म मदर इंडिया के खालिक विराम पैरा। इससे आगे तो वही मेरा पिटा पिटाया रोना धोना विराम। मतलब कि फ़िलहाल तो टेम हो गया है खिसकने का विराम। फिर से वही आज जाना और कल आना विराम। तो आता हूँ और सुनाता हूँ बाबा की ओहो सारी जी सॉरी बाबू भाई की बात विराम। जय जय विराम।